देखो गाइस, मैं हमारी उत्तराखंड की खूबसूरत चिड़िया जो कि फुर फुर उड़ रही है।
देखो गाइस, हम यहाँ पे रुके हैं गढ़वाली गानों में रील बनाने के लिए और हमें समझ में ही नहीं आ रहा है कि कौन से गाने में बनाए, और अभी हम ढूंढ ही रहे हैं, सर्च कर रहे हैं। और यहाँ पे नेटवर्क थोड़ा स्लो है। गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, अपने घर में मस्त होंगे और मैं भी मस्त हूँ। आज ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग हो रही है मेरी ताई के घर जाने से। कल मेरी दीदी की लड़की की थोड़ा तबीयत ख़राब हो गई थी, ठंड लग गई उसे, तो उसी को देखने जा रही हूँ ताई के घर। ये ताई की गाय की छन्नी है जिसे ताई ने बिल्कुल कवर अप करा हुआ है। देखो गाइस, मैं आ गई हूँ अब ताई के घर के अंदर। और पॉली ठीक है? देखो गाइस, पॉली अभी लेटी हुई है, पॉली की तबीयत ठीक नहीं है, पर मैं अब पॉली को अपने साथ घुमाने ले जाऊंगी तो उसकी तबीयत सही हो जाएगी। चलो पॉली उठ जाओ, घूमने जाना घूमने जाना है। देखो गाइस, नेपाली बाबू आया है, उससे हम थोड़ा बार्गिंग कर रहे हैं। कमरा कंबल वम्बल का पंद्रह सौ बता रहा है, पंद्रह सौ नहीं चाहिएगा, पंद्रह सौ कम का चाहिएगा। देखो गाइस, पॉली अब बिल्कुल ठीक है क्योंकि रात को उसने दवाई ले ली थी। अब हम जाएंगे घूमने और उसको मैंने तैयार कर लिया है, शर्मा रही है बेचारी। देखो गाइस, आज हम जा रहे हैं घूमने पहाड़ों में। बहुत ही ठंड है, कोहरा बहुत है, फिर भी हमने सोचा हम जाएंगे क्योंकि दो तीन दिन के लिए आए हैं तो घूमे नहीं तो क्या करा फिर। और यहाँ पे से आ गया है सांड, ये देखो आ गया यहाँ पे सांड आ गया है। अरे बच्चे भाग गए इधर उधर, महेश दल्ला आ गया है। देखो गाइस, ये हमारा मानपुर चौराही है और इधर हमारे हनुमान जी का मंदिर है पीछे की साइड। और
देखो गाइस, ये हमारा कॉलेज जाने का रास्ता है और पहले तो ये बहुत ही जंगल होता था, ये दीवार भी नहीं होती थी, अब तो काफ़ी कुछ चेंज हो गया है। और ये आ गया हमारे कॉलेज का पुल। ये नदी पार करने के बाद ये हमारा डिग्री कॉलेज आ गया, जहाँ से मैंने अपना बी ए कंप्लीट करा है इंग्लिश से। और ये भी कुछ जंगलों के बीच में ही है, काफ़ी जंगल है चारों तरफ और बीच में हमारा डिग्री कॉलेज।
देखो गाइस, कितना प्यारे लग रहे हैं हमारे पहाड़, एकदम बिल्कुल धुंध छाई हुई है। और आजकल तो गांव में भी धूप नहीं है, ऐसा लग रहा है कि सूरज <laughs> दो हज़ार तेईस में ही छूट गया है हमसे, <laughs> दो हज़ार चौबीस में आया ही नहीं। देखो गाइस कैसा मौसम हो रखा है। इसे कहते हैं हमारा पांचों मील है ये हमारा। किसी ज़माने में हमारी मम्मी ताई सब लोग यहाँ पे घास लेने आते थे अपनी गायों के लिए। कुछ लोग तो अभी भी आते हैं, अभी रास्ते में दिखेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी। और जंगल का घास बहुत ही अच्छा होता है गायों के लिए क्योंकि उसमें काफ़ी विटामिन होते हैं। और इस क्षेत्र में हाथी बहुत रहते हैं क्योंकि हमने कई बार, बहुत ही बार हाथी देखे हैं। और एक बार तो हम अपने भाई की बारात में जा रहे थे तो सामने से सात हाथी खड़े हो गए थे। फिर एक एक करके उन्होंने रोड क्रॉस करी, फिर हमने क्रॉस करी।
देखो गाइस ये घसारी है जो मैं बता रही थी आपको। देखो गाइस उस टाइम बरसात में कैसा हो गया था मौसम, तो इससे पूरा टूटा हुआ है, फिर ये दोबारा रिपेयर हुआ है। यहाँ पे
यहाँ पे क्या हुआ था मम्मी?
बरसात में बाढ़ आ गई थी, पूरा यहाँ पे टूट गया था, रोड ब्लॉक हो गई थी और ऐसी कई कई जगह में हुआ है। तो उस टाइम पे बहुत ही दिक्कत थी गाँव जाने के लिए, आने के लिए। लोगों ने काफ़ी पैदल वैदल सफ़र करा। मैं तो अब आ रही हूँ खैर। ये देखो सब तबाही हो रही है इधर की साइड, टूटा हुआ देख रहा कितना छोट, कितना कम रास्ता बचा है, बस एक गाड़ी निकल सकती है एक टाइम पे। देखो गाइस कैसा मौसम हो रखा है पहाड़ का, बहुत ही कोहरा है और नदियों में भी पानी बहुत कम रह गया है, सूख गई है नदियाँ। जब बरसात आई थी तो पूरा तहस नहस हो गया था। ऊपर धूप है मगर देखो देखो गाइस जैसे ऊपर ऊपर जा रहे हैं और हमें दिख रही है धूप, क्योंकि <laughs> कोहरा, मेरी मम्मी का डायलॉग है, कोहरा यू पी से आता है। अब हम आ गए हैं पहाड़ों में, तो पहाड़ों में मिलेगी आपको धूप। और यहाँ पे ऊपर धूप आने लग गई है और देखो आपको भी दिख रहा होगा उधर काफ़ी सही है। देखो धूप भी आ गई है। अरे हमारे कपड़े सुखाने के लिए तो इधर ही आना है। देखो गाइस आपको जीता जागता सबूत दिखा रही हूँ मैं, हमारे सूरज भगवान भी दिख रहे हैं ऊपर। और इधर धूप है पहाड़ में हमारे। ये हमारा अमसौड़ आने वाला है। देखो गाइस यहाँ पे भी काफ़ी अच्छे अच्छे होटल हैं अमसौड़ में, और यहाँ पे बहुत ही तेज़ धूप है। अब हम जैसे ऊपर ऊपर जाते रहेंगे तो हमें धूप मिलती रहेगी। यहाँ पे पेट्रोल पंप भी बनने वाला है। मैं क्योंकि छः महीने बाद आ रही हूँ तो मैं अब देख रही हूँ काफ़ी चेंज आ गए हमारे पहाड़ों में भी, तरक्की में है हमारे पहाड़ भी। यहाँ पे देखो कितनी प्यारी धूप आई हुई है। अब लगता है कोटार भी यूपी में आने वाला है, वहाँ पे भी कोहरा ही कोहरा है, धूप नहीं है। ये बहुत ही खूबसूरत गाँव है अमसौड़। देखो गाइस ये आगे आने वाला है हमारा दुर्गा मंदिर। देखो गाइस आगे वाले मोड़ में हमारा है दुर्गा माता मंदिर का, बहुत ही फेमस है कोटद्वार का और दुगड्डा का दुर्गा माता मंदिर। हम पहले बचपन में बहुत आते थे यहाँ पे। अब अगली मोड़ में हमें मिलेगा माता का मंदिर। ये है हमारा दुर्गा मंदिर। जय दुर्गा माता की जय।
झरना बंद हो गया।
हम्म हाँ बनाएंगे झरने में। देखो गाइस मेरी मौसी के गांव में भी धूप आई हुई है। यहाँ से पुल दिख रहा होगा आपको, ये है उमरेला जाने का रास्ता। और हम थोड़ा सा आगे निकल गए हैं मौसी के यहाँ, नेक्स्ट टाइम में जाएंगे बिट्टू की शादी में, <laughs> मौसी के लड़के की शादी में, क्योंकि अभी मेरे पास टाइम कम है तो इसलिए मैं नहीं जा पा रही। और यहाँ से ऊपर को जाते हैं मेरे मौसी के गाँव। देखो गाइस ये शुरू हो गया है दुगड्डा, और काफ़ी अच्छी जगह है दुगड्डा, क्योंकि इससे ऊपर मेरी नानी का गाँव है, वो जाने का रास्ता है पहाड़ से। और आगे पुल आएगा, पुल से रास्ता कट हो जाता है मेरी नानी के यहाँ जाने के लिए, और गाँव जाने के लिए उससे भी आगे का रास्ता है। और यहाँ पहाड़ों में तो बहुत ही अच्छी धूप आई हुई है। कोहरा बस नीचे ही पड़ा हुआ है यू पी में और उधर कोटद्वार में।
अरे मारे देखो ये दुगड्डा की नदी किसी टाइम पे ऐसे फुल भरी रहती थी और आजकल इसमें पानी तक भी नहीं है। देखो धूप, पुल में ही कपड़े सूखने लगे बताओ लोगों के। ये मेरी नानी के घर जाने का पुल है और इस पूरा गांव को पार करने के बाद ऊपर जो आपको पहाड़ दिख रहे हैं उस पहाड़ में चढ़ाई करते थे हम नानी के गाँव जाने के लिए। और ये सामने पुल दिख रहा है, इससे रास्ता है, कट हो जाता है। और आगे है जो गाड़ी का रास्ता है। अब तो मेरी नानी के यहाँ भी गाड़ी जाती है, पहले हम इधर से अंदर से होते हुए जाते थे। ये रास्ता है अंदर भी जाने का पुल का। ये हमारा खूबसूरत दुगड्डा, मैं भी कई सालों बाद आ रही हूँ। देखो गाइस इधर से जाते हैं लंच डाउन और दूसरी साइड से जाते हैं पौड़ी। और हमने यहाँ पे से मोड़ ली अपनी गाड़ी और हम जाएंगे आगे वाली लोकेशन में जो हमने पहले सेट करी थी अपने लिए रील बनाने के लिए। और ये मेरी फ्रेंड प्रीति का गाँव है फतेहपुर, दुगड्डा से आगे पड़ता है ये गाँव। देखो गाइस गाँव में कितना काम होता है। देखो दादी पता नहीं कहाँ ऊपर से लकड़ी लेके आ रही है और यहाँ पे दो तीन ब्लॉगर हैं जो अपनी वीडियो बना रहे हैं और हम भी इनके साथ अपनी वीडियो बनाने लग गए हैं। देखो गाइस हमें दो भैया मिले हैं धामपुर के, हमारे यू पी के, और ये फ़ोटो शूट कर रहे थे तो हम भी इनके साथ आ गए फ़ोटो शूट करने। देखो गाइस हम यहाँ पे रुके हैं गढ़वाली गानों में रील बनाने के लिए और हमें समझ में ही नहीं आ रहा है कि कौन से गाने में बनाएं और अभी हमें ढूंढ ही रहे हैं, सर्च कर रहे हैं। और यहाँ पे नेटवर्क भी थोड़ा स्लो है। देखो गाइस घसियारी भी आ गए हैं। देखो गाइस गांव में कितना काम है। एक चले गए इस रास्ते से और दूसरे जा रहे हैं इस रास्ते से अपना अपना सामान लेके, घास मतलब। ये उधर की साइड गांव में हो रही है गेहूं की खेती, खूब गेहूं लगे हुए हैं गांव में भी। देखो गाइस हमने बना ली है बहुत सारी रील और अब हम जा रहे हैं अपना लंच करने। आगे कहीं ढाबा मिलेगा वहाँ पे। इतनी तेज़ धूप लग रही है क्या बताएं, बहुत तेज़ धूप हो गई है। देखो गाइस हम जा रहे हैं इस ढाबे में खाना खाने क्योंकि बहुत ही टेस्टी खाना मिलता है।
देखो गाइस यहाँ पे आ गई है मेरी pahadi thali, जिसमें है कढ़ी, मूली और ये लौकी की सब्जी, उधर उड़द की दाल और तंदूरी रोटी। और मैं इसे खा रही हूँ मज़े से। मेरे साथ खा रहे हैं गोलू, पॉली, लक्षिता। उसके बाद आया हमारा पराठा बटर के साथ।
चक्कर लगा लेंगे।
पहले वीडियो बनानी है।
देखो गाइस, मैं पी रही हूँ चाय, आप भी पियो मेरे साथ चाय। ना बटर नहीं चाहिए मुझे।
देखो गाइस, मेरा पराठा आ गया और ये मेरी चाय है। और मैं करने जा रही हूँ, खाने जा रही हूँ मतलब पराठा। और इससे पहले मैंने खाई है वेज थाली, एकदम पहाड़ी खाने के साथ। देखो गाइस, हमने खा पी लिया है, अब हम जा रहे हैं घर की ओर। और कोहरा बहुत हो गया है, कितनी अच्छी धूप आ रही थी, अब धूप भी नहीं है, कोहरा ही कोहरा है चारों तरफ। और मैं जा रही हूँ रोड क्रॉस करने, कोई गाड़ी तो नहीं आ रही? नहीं आ रही है, इधर से ट्रक आ रहा है। अरे हमने ऊपर की वाली ऊपर से चढ़ते हुए बनाई है,
आ गया ईसु, आ गया,
चढ़ते हुए बनाई मुझे। हम्म
आ गया सफेद, ईसु आ गया सफेद। अरे रोटी जमा कर
चलो छोड़ो, मेले में भी तो बनानी है।
मेरी क्या नहीं, ये होगा जैसे कि एक दिन होगा, एक दिन होगा।
देखो गाइस, आपने देखा होगा पहाड़ों में कितनी धूप थी और यहाँ आके देखो फिर से कोहरे में आ गए हम। I hope ये छोटा सा ब्लॉग अच्छा लगा होगा आपको घूमने का। और इसमें हमने करा है खूब इंजॉय बच्चों के साथ, इसलिए वीडियो कम ही बनाई, इंजॉय करने में ज़्यादा फोकस करा। मेन मेन वीडियो बना लिया आपके लिए, दिखा लिया हम क्या कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। बाकी तो आपको पता ही है, ठंडा मौसम है तो जेब से बाहर हाथ निकालने का ही मन नहीं कर रहा है। <laughs> तब तक के लिए राम राम, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। जय उत्तराखंड।